हेलो फ्रेंड, Anita Creation में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे, लहसुन पेस्ट डालेंगे एक चम्मच के लगभग, थोड़ी सी जमाइन डालेंगे, हरी मिर्च को कट करके डालेंगे, डालकर चलाएंगे। मसाला को थोड़ा ही भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। अब थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, डालकर मिक्स कर लेंगे। थोड़ी सी गोल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा जीरा पाउडर डालेंगे। रोस्ट किया हुआ जीरा पाउडर है। मैं जीरा को हमेशा रोस्ट करके ही पाउडर बनाती हूँ। मसाला भून लेंगे। मसाला को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का ही भूनना है। चना दाल लेंगे। चना दाल को पाँच छः घंटा भिगो कर रख देंगे, जिससे अच्छे से दाल फूल सके। देखिए मैं फुला ली हूँ, पाँच छः घंटा मैं भिगो कर रख दी थी, दाल फूल गया है। अब इसको डालेंगे, डालकर फ्राई करेंगे। दाल को हल्का ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। इस तरह से दाल को भूंज लेंगे, चलाएंगे। इस तरह से बस हल्का ही भुनना है। गरम मसाला डालेंगे, थोड़ी सी हाफ चम्मच से कम डालकर चलाएंगे। अब इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, डालकर मिक्स कर लेंगे। बस दाल भुना गया है, ज़्यादा नहीं भुनना है, बस हल्का ही भूनेंगे। अब दाल में पानी डालेंगे, जिससे दाल अच्छे से पक जाएगा। देखिए इस तरह से पानी उतना ही डालेंगे जिससे दाल अच्छे से सीज सके। तो पौन गिलास के लगभग, इस गिलास से पौन गिलास पानी डालेंगे, डालकर चलाएंगे। चलाकर इसको एक ढक्कन से कवर कर देंगे। कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे दाल पक सके। ऐसे बीच में एक बार सात आठ मिनट बाद चेक कर लीजिएगा दाल पका कि नहीं। चलिए चेक कर लेते हैं। इसमें थोड़ी सी अभी पानी है। गैस का फ्लेम थोड़ा सा तेज करके पानी को सुखा देंगे।
इस तरह से थोड़ा सा फ्लेम तेज कर दिए हैं। दाल का पानी पूरी तरह से सूख गया है, दाल ड्राई हो गया है। अब चलिए चेक कर लेते हैं दाल सीझा कि नहीं। दस मिनट हो गया था। इस तरह से देखिए दाल को चलाएंगे, देखिए चेक कर लेंगे दाल पूरी तरह से सीज गया और पूरी तरह से दाल ड्राई भी हो गया है। तो दाल हो गया है, गैस बंद कर देंगे। आटा लेंगे, एक बर्तन में आटा ले लेंगे, जमाइन लेंगे, जमाइन को हल्का हाथ से रब कर देंगे, रब करके डालेंगे। थोड़ी सी नमक डालेंगे इस तरह से। तेल डालेंगे, कोई भी आप तेल डाल सकते हैं, कुकिंग ऑयल। दो चम्मच तेल डालेंगे। थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डालेंगे। कस्तूरी मेथी को भी इस तरह से हाथ पर रगड़ लेंगे, रगड़ कर डालेंगे। डालकर सभी को मिक्स कर लेंगे। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करके थोड़ा सा, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर गूँथ लेंगे। चलिए गूँथते हैं। इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा को गूँथ लेंगे। ये नॉर्मल वाला ही आटा है, गेहूं का आटा है, कोई दूसरा आटा नहीं है। देखिए आटा मैं गूँथ ली हूँ, आटा का डो तैयार कर ली हूँ। इस तरह से आटा को अच्छे से मिक्स करेंगे। चलिए इसको ढककर साइड कर देते हैं। दाल को देख लेते हैं ठंडा हुआ कि नहीं। एक जार लेंगे, जार में दाल को डालकर पीसेंगे। दाल ठंडा हो गया है। इस तरह से डालकर पीस लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालिए। बाकी बचा हुआ दाल को इसको मैं पीसूंगी, बाकी को अभी साइड कर दूंगी, फिर दोबारा मैं उसको पीसूंगी। तो चलिए पीस ली हूँ। देखिए पिसा गया है। इस तरह से दरदरा ही पीसेंगे, बहुत बारीक नहीं पीसना है दाल को। एक बॉल में दाल को ट्रांसफ़र कर लेंगे इस तरह से। फिर बाकी बचा हुआ दाल भी इसी तरह से मिक्सी में पीस लेंगे।
देखिए मैं बाकी बचा भी पीस ली हूँ, सभी को निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा दाल पिसा गया है। हाँ, दाल का ये ध्यान रखिएगा कि बहुत बारीकी नहीं करना है, नहीं तो पूरी अच्छा नहीं बनेगा। चलिए आटा ले लेते हैं। आटा का गोला बनाएंगे। पहले मिक्स कर लेंगे। आटा का गोला बनाने से पहले आटा को थोड़ी सी और मिक्स कर लेंगे, जिससे पूरी फूला भी फूला फूला भी बनेगा और सॉफ्ट भी बनेगा। आटा का आप गोला बनाएंगे, छोटे-छोटे गोलियां बना लीजिए इस तरह से। आप लोग अपने अनुसार थोड़ा सा छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। इस तरह से फिर और भी गोला बनाएंगे।
आज जो हम लोग डिश बना रही है खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और आप इसे बनाकर एक दो दिन तक स्टोर करके भी रख के खा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है।
इस तरह से देखिए गोला बना लेंगे। मैं बना ली हूँ सभी को गोला। इस तरह से उस पर थोड़ा सा आटा डालकर मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इस तरह से देखिए बनाएंगे और इसमें दाल को भरेंगे। बीच में थोड़ा सा हल्का सा मोटा ही रखेंगे कि इस तरह से हल्का हल्का दबाकर भरेंगे, लेकिन इतना भी नहीं भरना है जिससे पूरी फट जाएगा, फट सक जाए, इसलिए हल्का हल्का प्रेशर ही देकर दबाएंगे। इस तरह से सील कर देंगे पूरी को चारों तरफ से घुमा घुमा कर। देखिए इसी तरह से सभी को भर लेंगे। चलिए इसको साइड करते हैं, मैं दूसरा भी आपको भर के दिखा रही हूँ। फिर दूसरा लेंगे। इसी तरह से एक एक कर सभी को भर लेंगे। आप दाल को हाथ से भी भर सकते हैं या चम्मच से भी, आप अपने अनुसार भर लीजिए जिससे आपको सुविधा हो। इस तरह से हल्का हल्का दबा दबा कर बना लीजिए। इसी तरह से सभी को बना लेंगे। देखिए मैं बना ली हूँ। अब इसको बेलेंगे। हल्का हल्का ही प्रेशर देना है, बहुत ज़्यादा नहीं देना है, नहीं तो पूरी फट जाएगा, इसलिए हल्का हल्का प्रेशर देकर ही बेलेंगे।
देखिए कितना अच्छा बन रहा है ना, और गोल गोल भी है। इसी तरह से सभी पूरियाँ को बेल लेंगे। जब तक मैं इधर पूरी बेल रही हूँ, तब तक उधर मैं गैस पे कढ़ाई में तेल डाल के रख दी हूँ, तब तक गर्म हो सक, हो जाएगा। चलिए पूरी भी बेला गया। चलिए चेक कर लेते हैं तेल गर्म हुआ कि नहीं। पूरी तरह से गर्म नहीं हुआ है, थोड़ा सा और गर्म होगा। चलिए अब गर्म हो गया। अब एक एक कर इसमें पूरी को डालेंगे, डालकर फ्राई करेंगे। देखिए इस तरह से तेल गर्म होने के बाद ही पूरी डालिएगा, नहीं तो पूरी अच्छा नहीं बनेगा। इस तरह से डालेंगे और डालकर हल्का हल्का छोलनी से इसको इस तरह से करेंगे, जिससे पूरी अच्छा से फूला फूला बने। देखिए फूला फूला पूरी बन रहा है, पूरी बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितना फूला हुआ है, पूरी फ्राई हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे।
दाल भरकर पूरी बनकर तैयार है। चलिए निकाल लेते हैं। देखिए कितना अच्छा पूरी बना है, एकदम फूला फूला है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है और ये बनाइएगा तो आपको सब्ज़ी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, बिना सब्ज़ी का ही आप इसे खा सकते हैं चटनी या सॉस के साथ। तो चलिए फिर दूसरा भी फ्राई कर लेते हैं, बाकी बचा हुआ पूड़ियाँ भी फ्राई कर लेंगे। तो I hope आपको पूरी पसंद आया हो। पूरी कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दाल भरकर पूरी पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। हाँ दोस्तों, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दाल भरा पूरी बनकर तैयार है।